नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। आज गणतंत्र दिवस, सबसे पहले आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज बात करते हैं REET के संदर्भ में बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक जो नया ऐड हुआ है, बीमा एवं बैंकिंग के संदर्भ में। आज बात करेंगे बीमा एवं बैंकिंग की। सबसे पहले बात करते हैं बीमा की। बीमा कुछ लोगों की हानियों को अधिक लोगों द्वारा बांट लेने की प्रक्रिया है, जिससे विभिन्न प्रकार के जोखिमों द्वारा हुई हानि का प्रभाव कम हो जाता है। मतलब देखिएगा, बीमा क्या है कि मतलब कुछ लोगों की हानियों को, कुछ लोगों की हानियों को अधिक लोगों द्वारा, हम एक किसी कंपनी में अपना बीमा करवाते हैं, हम कुछ लोग यानी कि हम में से कराए और कंपनी के साथ कितने सारे लोग जुड़े होते हैं, वो क्या है कि अधिक लोग, कम लोग जिनका बीमा होता है उनकी समस्या यानी कि उनकी जोखिम होती है, उनकी भरपाई करते हैं, या फिर नुकसान कम हो छोटे लोगों पर जिन्होंने बीमा करवाया है उसको लेकर बीमा करवाया जाती है। जोखिमों जो है विभिन्न प्रकार के जोखिमों को जो लोग बीमा करवाते हैं उनकी जोखिमों को कम करना बहुत सारे लोगों द्वारा ये बीमा में आता है। अब देखिए बीमा के प्रकार को देखें तो जीवन बीमा सबसे पहले देखें। जीवन बीमा, जीवन बीमा के अंतर्गत देखें तो बीमाकर्ता एक प्रीमियम के बदले में बीमाकृत व्यक्ति हो जाने पर बीमाकृत व्यक्ति के नामित या नामिती को एक निश्चित धनराशि का भुगतान करता है। देखिए क्या होता है, क्या हम बीमा जो जीवन बीमा करवाते हैं, देखिएगा लाइफ टाइम में जब हम करवाते हैं बीमा, ठीक है, तो उसमें होता ये है कि हमने राशि जैसे कि को, कोई मंथली करवाता है, कोई ईयरली करवाता है, कोई वीकली करवाता है, एक प्रीमियम होता है, जैसे किस्त, एक हम प्रीमियम को एक तरह से किस्त कह सकते हैं कि पर मंथ या छः महीने में या बारह महीने में या पाँच साल में इसकी किस्त है, उस किस्त को हम जमा करते हैं और उस किस्त को हम किसी भी बीमाकृत कंपनी में जमा करते हैं। बीमाकृत कंपनी एक निश्चित टाइम पीरियड के अकॉर्डिंग या उससे पहले भी जो उसके शर्तें हैं उसके अकॉर्डिंग मैच्योरिटी डेट है या उस मैच्योरिटी डेट से पहले भी वो नामित व्यक्ति यानी कि या तो जिसका बीमा हो रखा उसका, या फिर और कुछ घटनाएं हो जाए जो नॉमिनेट हैं उनको वो पैसा देती है, यानी बीमे की जो राशि है वो। स्वास्थ्य बीमा अगला देखें। स्वास्थ्य बीमा बीमाकृत जो है देखिएगा, बीमाकृत व्यक्ति को उपचार व शल्य चिकित्सा के खर्चों की पूर्ति करता है। आपने हेल्थ का बीमा करवाया है, हेल्थ इंश्योरेंस आपने अगर करवाया है, वो आपकी बीमारी होने पर आपको जो है खर्चों की पूर्ति करेगा। आपने बीमा करवा लिया, हेल्थ को लेकर कुछ प्रॉब्लम हुई तो आपके खर्चे का वहन वो बीमा कंपनी करेगी। यात्रा बीमा अंतर्देशीय या अंतर्राष्ट्रीय यात्रा के दौरान हुए वित्तीय चूक व अन्य हानियों की पूर्ति करता है। आपने नेशनल और इंटरनेशनल अगर यात्राएं की है, जर्नी की है, उस यात्रा के दौरान अगर वित्तीय चूक यानी कि फिनेंशियल गड़बड़ी हो जाती है, पैसे के लेन देन में ऊपर नीचे हो जाता है, तो उन हानियों की पूर्ति करती है कंपनी जिनसे आपने बीमा करवाया है। गृह बीमा देखिएगा, गृह बीमा होम इंश्योरेंस देखें तो घर के लिए पूर्ण सुरक्षा प्रदान करता है। इससे अब इसके अंदर देखा जाए तो भवन बीमा भी होता है, अंतर्वस्तु बीमा दोनों आते हैं। आपने भवन के लिए करवा लिया, अंतर्वस्तु इसके अंतर्गत कोई वस्तु से करवा लिया, वो गृह बीमा के अंतर्गत आता है। अब देखिए मोटर बीमा किसी दुर्घटना या चोरी के फलस्वरूप होने वाली हानि या देयताओं के लिए हमारे वाहन को सुरक्षा प्रदान करता है। यानी कि मोटर वाहन, आपके पास कोई गाड़ी है, आपने उसका इंश्योरेंस करवाया है, आपने उसका बीमा करवाया है, आपकी चोरी हो गई या फिर और कुछ प्रॉब्लम हो गई, कहीं बार टूट फूट गई, एक्सीडेंट हो गया, उस समय जो उसमें जो प्रॉब्लम होती है उसका जो खर्च आता है उसका भरपाई या उसकी जो भरपाई है वो देयताओं द्वारा, देयताओं के लिए जो कंपनी है वो करती है, साथ में वाहन को सुरक्षा भी प्रदान करती है। अब बात करें बीमा संविदा परम सद्विश्वास के सिद्धांत पर आधारित है। अब संविदा परम यानी कि ये जो है कॉन्ट्रैक्ट बेस है, आपके पास कॉन्ट्रैक्ट भी है, सद्विश्वास। बीमा कोई भी कंपनी आपने ली, कोई भी कंपनी, किसी भी कंपनी का यहाँ से नाम नहीं लेना चाहेंगे, आपने कोई भी कंपनी ली जिस पे आपको ट्रस्ट है, सबसे पहली बात सद्विश्वास, विश्वास के साथ आपको उस कंपनी पर ट्रस्ट होना चाहिए। बहुत सारी कंपनियाँ आती है, बीमा कर जाती है, कुछ समय बाद पता चलता है कि ये कंपनी तो रही नहीं। तो सबसे पहली बात है कि ट्रस्ट के साथ आपके पास विश्वास, विश्वास के साथ संविदा यानी कि कॉन्ट्रैक्ट होता है। आप विश्वास के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट करते हैं बीमा कंपनी के साथ कि इतने टाइम में ये रहेगा और मैच्योरिटी इसकी ये हो, ये होगी और इसका इन्वेस्टमेंट इतना होगा, इसका प्रीमियम इतना होगा, हम इतनी किस्तें भरेंगे, उसके बाद हमें रिटर्न इतना मिलेगा या जो हमें सुरक्षा इतनी मिलेगी। तो ये हम कंपनी के साथ एक विश्वास के साथ हम क्या करते हैं, कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, यानी कि संविदा परम सद्विश्वास विश्वास के सिद्धांत पर आधारित है। अब देखें बीमा एक अनुबंधन है, कॉन्ट्रैक्ट है, जिसमें बीमा करता एक निश्चित प्रतिफल के बदले बीमित को किन्हीं पूर्व निर्धारित कारणों से हानि होने पर क्षतिपूर्ति या एक निश्चित धनराशि के भुगतान का वचन देता है, एक अनुबंधन करता है, वचन देता है कि बीमा करता क्या करता है, बीमा करने वाला एक निश्चित प्रतिफल यानी कि जो इसका रिटर्न हम जो भर रहे हैं इसका रिटर्न ये मिलेगा, पूर्व निर्धारित पहले शर्तों को निर्धारित कर दिया जाता है। इन शर्तों के साथ इतनी किस्त रहेगी, इन सारी शर्तों के साथ बीमा होता है। उन शर्तों में जो क्षतिपूर्ति है, उन क्षतिपूर्ति के लिए भुगतान राशि या धनराशि जो होती है उसका भुगतान करने की वचन बीमा करता देता है। अब देखिए क्षतिपूर्ति का साधन क्या हो सकता है। देखिए बीमा क्षतिपूर्ति की व्यवस्था करने का श्रेष्ठ उपाय है। बीमा जो है, बीमा क्या है, ये क्षतिपूर्ति का महत्वपूर्ण साधन है। बीमा क्षतिपूर्ति की व्यवस्था करने का श्रेष्ठ उपाय है। जीवन बीमा पर, पर क्षतिपूर्ति का यह सिद्धांत लागू नहीं होता। मतलब जीवन बीमा पर क्षतिपूर्ति का, क्योंकि जीवन बीमा क्षतिपूर्ति कैसे करेंगे? क्षतिपूर्ति आपके वाहन खराब हो गया तो आप नया ले आएंगे, उसका इलाज करो। जीवन बीमा एक्सीडेंट में कुछ हो गया तो नया तो नहीं ला सकते, तो जो जीवन बीमा है वो क्षतिपूर्ति का ये सिद्धांत उस पर लागू नहीं होता। निश्चित सिद्धांतों पर आधारित है, इसके सिद्धांत निश्चित हैं, जिनके जब देखें जिनमें परम सद्विश्वास हमने बात कर ली, बीमा योग्य हित का हित सिद्धांत, सहकारिता का सिद्धांत है, आश्वासन सिद्धांत है, अंशदान सिद्धांत मुख्य है। ये सिद्धांत हैं, इनके निश्चित सिद्धांत हैं, इन सिद्धांतों पर बीमा जो प्रोसेस है वो चलता है। शुद्ध जोखिमों के लिए बीमा, वे जोखिम जिनमें केवल हानि होने की संभावना होती है, लाभ की नहीं, जैसे मृत्यु हो गई और दुर्घटना हो गई। शुद्ध जोखिमों के लिए मतलब शुद्ध जोखिम है सीधा सीधा, मतलब जिनमें लाभ की उम्मीद नहीं रहती, हानि की संभावना ज़्यादा रहती है, हानि की संभावना रहती है, मृत्यु की और दुर्घटना की, ये इसके अंतर्गत आता है। सहकारिता की भावना, बीमा में सहकारिता की भावना किस तरीके से, बीमा में सब एक के लिए और एक सब के लिए की भावना है जो निहितार्थ रहती है। सब, सब एक के लिए और एक सब के लिए की भावना, ये व्यक्तियों के पारस्परिक सहयोग व विश्वास पर आधारित है। पारस्परिक विश्वास होगा तब भी हम किसी कंपनी पर ट्रस्ट करेंगे, उसके साथ कॉन्ट्रैक्ट करेंगे और बीमा करवाएंगे। घटना के घटित होने पर भुगतान, एक निश्चित अवधि घटना के घटित होने के पश्चात बीमित व्यक्ति या उसके उत्तराधिकारियों को एक निश्चित राशि का भुगतान किया जाता है। बीमा की उपयोगिताएं क्या क्या हैं उनको देखें। जीवन में बीमा जितनी अधिक अनिश्चितताएं और जोखिम है, बीमा का महत्व उतना अधिक हो जाता है। आज समाज के सभी वर्गों के लिए बीमा एक अनिवार्य आवश्यकता है।
व्यक्ति को पारिवारिक दृष्टि से उपयोगी देखें, व्यक्तिगत देखा जाए, व्यक्तिगत और पारिवारिक दृष्टि से भी उपयोगी हैं ये। जोखिमों से आर्थिक सुरक्षा प्रदान करता है, बचत व विनियोग की भावनाओं का विकास है, कार्य क्षमता में वृद्धि का है, भविष्य की आवश्यकताओं का नियोजन है, करों में छूट और सामाजिक सुरक्षा की उपलब्धता, ये व्यक्तिगत और पारिवारिक दृष्टि से भी उपयोगी हैं। अब बात करें व्यवसायिक और आर्थिक दृष्टि से उपयोगी किस तरह से देखें, पूंजी व साख की सुविधा प्रदान करता है ये, अनुसंधान व नव परिवर्तन को प्रोत्साहन, विदेशी व्यापार को प्रोत्साहन देता है, आर्थिक स्थायित्व। सामाजिक दृष्टि से भी उपयोगी हैं। देखें, पारिवारिक जीवन में स्थिरता, जोखिम का विभाजन, रोजगार के अवसरों में वृद्धि, शिक्षा को बढ़ावा, करों में छूट, आधारभूत सुविधाओं के विस्तार में योगदान। बात करें राष्ट्रीय दृष्टि से भी ये उपयोगी है। देखें, राष्ट्रीय बचत में वृद्धि, विदेशी व्यापार में सहायक, कर्मचारी कल्याण में वृद्धि, मुद्रा स्फीति पर नियंत्रण, राष्ट्रीय आय में वृद्धि, पूंजी का अनुकूलतम उपयोग। अब इसके अंतर्गत कुछ शब्दावलियाँ देखें। बीमाकर्ता क्या होता है वो देखें। वो व्यक्ति या संस्था जो बीमित को अंशदान स्वीकार करके जोखिमों से होने वाली क्षतिपूर्ति का वचन देता। बीमा करने वाला, बीमा करता, बीमा करने वाला वो व्यक्ति या संस्था या एक पर्टिकुलर व्यक्ति भी हो सकता है, एक कोई संस्था भी हो सकती है जो बीमित यानी कि जो बीमा करवाना चाहता है, जो बीमा कर रहा है, करने वाला अलग है, जो बीमा जिसका कर रहा है उसको जिसका कर रहा है वो बीमित है, जो बीमा करवा रहा है यानी जो बीमा कर रहा है यानी कि संस्था होगी या व्यक्तिगत हो गया, जिसका कर रहा है वो बीमित है। बीमित को क्या करता है बीमा करता, अंशदान स्वीकार करके जो वो किस्त देता है या प्रीमियम जो देता है उसको स्वीकार करता है और जोखिमों से होने वाली क्षतिपूर्ति का वचन देता है, जमा कर या बीमा करता कहा जाता है। बीमित, अभी हमने बात की, बीमित जो बीमाकर्ता को अंशदान का भुगतान कर बीमा को विषय वस्तु को जोखिम होने पर क्षतिपूर्ति का अधिकार रखता है वो बीमित होता है। तो दोस्तों ये हमने बात की बीमा के संदर्भ में। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ऐसा है तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर करें। नमस्कार।